हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शुभम शुक्ला और आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Shubham GS online classes में। देखिए, हम लोगों ने सेवेंटी सिक्स वाला जो पार्ट है, सेवन, आर्टिकल सेवेंटी सिक्स महान्यायवादी, वो कंप्लीट कर लिया था। आर्टिकल सेवेंटी सेवन में है भारत सरकार के कार्य का संचालन और आर्टिकल सेवेंटी एट में है राष्ट्रपति को जानकारी देने के संबंध में प्रधानमंत्री के कर्तव्य। वो आर्टिकल उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस दो ही आर्टिकल, ये इतना ही जान लीजिए, सेवेंटी सेवन क्या है, सेवेंटी एट क्या है। सेवेंटी नाइन, आर्टिकल सेवेंटी नाइन है भारतीय संसद, ठीक है, पार्लियामेंट वाला जो हिस्सा है, संसद वाला, वो आर्टिकल सेवेंटी नाइन से स्टार्ट होता है। तो आज से हम लोग संसद वाला हिस्सा पढ़ना चालू कर रहे हैं। ये जो हिस्सा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट वाले पार्ट में, संसद से बहुत सारे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो इसको आप ध्यान से देखिएगा और इसको नोट करिएगा। आज हम लोग संसद पढ़ेंगे, संसद क्या होता है, उसके अलावा हम लोग राज्यसभा वाला हिस्सा, ठीक है, राज्यसभा, राज्यसभा के जो सदस्य रहते हैं उसका निर्वाचन कैसे होता है, उसके निर्वाचन की के लिए अर्हता क्या है और राज्यसभा की शक्तियां क्या होती हैं, ये वाला हिस्सा आज के वो वीडियो में देखेंगे। इसके बाद वाले वीडियो में जब हम लोग आएंगे तो लोकसभा का इसी प्रकार से देखेंगे। उसके बाद मैं एक इंटीग्रेटेड मतलब बना दूंगा एक वीडियो जिसमें कि लोकसभा और राज्यसभा का कंपेरिजन रहेगा, ठीक है। तो राज्यसभा में क्या क्या है, लोकसभा में क्या क्या है, वो इसका कंपेरिजन वाला भी एक ठो बना दूंगा मैं, तो उसमें आप लोगों को पूरा क्लियर हो जाएगा कि कैसा टाइप का क्या क्या कंपेयर अंतर रहता है दोनों के में। तो ठीक है, इसको आप ध्यान से पढ़िएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। तो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं अनुच्छेद 79, आर्टिकल 79, भारतीय संसद, indian parliament, ठीक है। indian parliament में तीन अंग होते हैं भारतीय संसद के। संसद के कितने अंग हैं? तीन अंग होते हैं भारतीय संसद के। क्या? राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति, ठीक, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। जो ये भारतीय संसद है, संसद जो है फ्रेंच भाषा का शब्द है, जबकि ये संसदीय शासन व्यवस्था जो है भारतीय, भारत में जो संसदीय शासन व्यवस्था है जिसमें दो हाउसेस होंगे, एक राज्यसभा होगा, एक लोकसभा होगा, तीन अंग होंगे उसके, एक राज्यसभा, एक लोकसभा और एक राष्ट्रपति। तो ये जो भारतीय संसदीय व्यवस्था है वो जो है वो ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है। ब्रिटेन में इस तरीके की चीज़ें होती हैं, ठीक। तो ये ये ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है। इसके तीन अंग होते हैं। ये फ्रेंच भाषा का शब्द है, मतलब संसद कौन से भाषा का शब्द है बोलेगा तो फ्रेंच भाषा का शब्द है। और संसदीय शासन व्यवस्था भारत में कहाँ की देन है तो ब्रिटेन से इसको लिया गया है, ब्रिटेन की देन है। ये जो भारतीय पार्लियामेंट है अपना इंडिया, भारतीय संसद है, उसे लुटियन और बेकर्ट ने डिजाइन किया था, ठीक है। ये लोग डिजाइनर थे, मतलब ब्रिटेन के थे ये लोग, एडविन लुटियंस और बेकर्ड ने। तो ये जो संसद वाला हिस्सा है, उसके बाद जो राष्ट्रपति भवन है, सुप्रीम कोर्ट है, वो जो हिस्सा है पूरा, जो राजपथ वाला हिस्सा है, ठीक है, तो उस सब चीज़ों को वहाँ पर के पूरे चीज़ों को, ठीक है, जिसको लुटियन दिल्ली कहा जाता है बेसिकली, ठीक है। तो लुटियन दिल्ली को किसने डिज़ाइन किया था? ये वही लोगों ने, लुटियन और बेकर्ड ने डिज़ाइन किया था। और ये ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संधि लुटियन और बेकर ने इसे डिजाइन किया था। देखिए अंतर्राष्ट्रीय संधि, अंतर्राष्ट्रीय संधि जब भी करना है हमको तो ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय संधि करने के लिए संसद से उसको पारित करवाना पड़ता है, ठीक। अंतर्राष्ट्रीय संधि को संसद से पारित करवाना पड़ता है, लेकिन राज्यों को वो पावर नहीं दिया गया। जैसे कि प्रधानमंत्री कोई अंतर्राष्ट्रीय संधि करके आ गए, अब राज्यों को भी अंतर्राष्ट्रीय संधि में अगर कहीं उसको करना है कि नहीं करना है, अंतर्राष्ट्रीय संधि को पारित करके राज्यों को भी अगर दे दिया जाता और राज्य पारित नहीं करते अंतर्राष्ट्रीय संधि को, मानते नहीं राज्य, तो फिर दिक्कत हो जाती। इसलिए क्या किया गया, अंतर्राष्ट्रीय संधियों को केवल संसद में पारित करवा की अनुमति केवल संसद में देनी, मतलब लोकसभा और राज्यसभा में देनी जरूरी है, पारित करवाना जरूरी है। बाकी फिर मतलब राज्यसभा में, मतलब स्टेट की विधानसभा में उसको पारित करवाना जरूरी नहीं है, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय संधियों को पारित करवाना मतलब अनुमति लेना केवल संसद से जरूरी है, ये भी याद रखिएगा। देखिए जो संसद होता है उसमें दो हाउसेस होते हैं, एक राज्यसभा एक लोकसभा, और बीच में होता है एक कॉमन हाउस, ठीक है, इसको बोलते हैं कॉमन हाउस। ये वाला जो हिस्सा है इसको कहते हैं कॉमन हाउस, सेंटर हॉल कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? सेंटर हॉल। सेंटर हॉल में क्या होता है, देखिए राज्यसभा का जो बैठक होता है वो राज्यसभा में होता है, लोकसभा की जो बैठकें होती है लोकसभा में होती है। और जब कोई आ, बाहर से जो कोई आया रहता है, ठीक है, कोई बाहर का प्रतिनिधि आया है, कोई राष्ट्रपति आया है, किसी का प्रधानमंत्री आया है, तो इस संसद संसद के सेंटर हॉल में उसे बैठाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा इन दोनों का जब संयुक्त अधिवेशन होता है तो यही वाले हॉल में होता है, बीच वाले हॉल में क्या होता है, इन दोनों का संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है, ठीक, ये याद रखिए। और राज्यसभा में, राज्यसभा को अनुच्छेद 80 के तहत बताया गया है, लोकसभा को अनुच्छेद इक्यासी के तहत उसका लोकसभा का वर्णन किया गया है, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा, यह दो चीज में कंफ्यूजन होता है, सदन कितने हैं संसद में, सदन कितने हैं, राज्यसभा और लोकसभा दो सदन, लेकिन संसद के अंग कितने हैं, तो तीन अंग हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। क्यों तीन अंग कहा गया है, राष्ट्रपति को क्यों बनाया गया है? क्योंकि कोई भी विधेयक जब लोकसभा और राज्यसभा से पारित होकर राष्ट्रपति जब उसमें सिग्नेचर कर देते हैं, राष्ट्रपति जब उसमें अपनी अनुमति प्रदान कर देते हैं, तभी कोई विधेयक कानून का रूप धारण करता है। इसलिए दो राष्ट्रपति की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है संसद में, और राष्ट्रपति संसद का तीसरा अंग कहलाता है, ठीक। तो राष्ट्रपति क्या है, तीसरा अंग है संसद का। ये हो गया आपका पार्लियामेंट वाला हिस्सा, ये संसद हो गया। अब अपने को इंडिविजुअली पढ़ना है राज्यसभा और लोकसभा। तो आर्टिकल 79 हो गया हमारा। आर्टिकल 80 में क्या है, rajyasabha की संरचना। अब अपन rajyasabha की संरचना देखेंगे। तो देखिए rajyasabha की संरचना अनुच्छेद 80, इसमें देखिए राज्यसभा की सबसे पहले कितनी सदस्य संख्या होती है, तो 250 सदस्य संख्या होती है। राज्यसभा में कितने सदस्य होते हैं, 250। वर्तमान जैसे 238 सदस्य होते हैं राज्य और संघ राज्य क्षेत्र से, स्टेट और यूनियन टेरिटरी, यहां से 238 सदस्य को चुना जाता है, ठीक है। कैसे चुना जाता है हम लोग आगे देखेंगे, पहले ये ध्यान रखिए कि कितने सीट होते हैं। 250 सीट हैं कहाँ, लोकसभा राज्यसभा की सदस्यों की संख्या कितनी होती है, 250 मैक्सिमम हो सकती है, 238 राज्य और संघ राज्य क्षेत्र दोनों को मिलाकर, और 12 राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेटेड होने चाहिए, ठीक है। 12 जो है साहित्य, कला और अन्य क्षेत्रों से, 5 क्षेत्र होते हैं, साहित्य, कला, विज्ञान, इन सब क्षेत्रों से राष्ट्रपति क्या करते हैं, नॉमिनेट करते हैं, ठीक है, ठीक। तो नॉमिनेट करते हैं 12 सदस्यों को, तो राष्ट्रपति द्वारा नामित 12 सदस्य होने चाहिए। 238 और 12 कितने हो गए, 250, ठीक। लेकिन वर्तमान में कितने हैं, ये मैक्सिमम होने चाहिए ना, 250 तो मैक्सिमम होने चाहिए, वो कम होते रहता है। अभी 245 सदस्य है, जिसमें से दो सौ उनतीस सदस्य स्टेट से चुने गए हैं, ठीक। 238 सदस्य टोटल होने चाहिए स्टेट और यूनियन टेरिटरी मिला के, तो दो सौ उनतीस, दो सौ उनतीस सदस्यों को राज्य से चुने हुए हैं, 4 सदस्य को केंद्र शासित प्रदेशों से चुना गया है और 12 सदस्यों को नॉमिनेट किया गया है, अभी नॉमिनेटेड वर्तमान की स्थिति है ये, ठीक। तो ये भी याद रखिएगा। और जो राज्यसभा का सीटों का आवंटन किस हिसाब से होता है, तो राज्य की जनसंख्या के हिसाब से राज्यों का, राज्यसभा सदस्यों के सीटों का आवंटन होता है। जिस राज्य की जनसंख्या ज़्यादा होगी उसमें ज़्यादा राज्यसभा सीटें होंगी, और जिस राज्य की जनसंख्या कम होगी वहाँ कम राज्यसभा सीटें होंगी। तो सीटों का आवंटन अनुसूची 4 में, राज्यसभा की सीटों का आवंटन किसमें बताया गया है, अनुसूची 4 में बताया गया है, ये भी याद रखिएगा, ठीक। अब देखते हैं अपन राज्यसभा क्या है, एक स्थायी सदन है। स्थायी सदन क्यों कहते हैं? क्योंकि राज्यसभा कभी भंग नहीं होती, ठीक। राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती, जबकि लोकसभा क्या होती, प्रत्येक 5 वर्ष के बाद लोकसभा का विघटन हो जाता है, उसके बाद नए नया सिरे से चुनाव होता है तो नई लोकसभा बैठती है, तो लोकसभा का विघटन होता है, इसलिए उसको अस्थायी सदन कहते हैं। लेकिन राज्यसभा का विघटन नहीं होता है, कभी भंग नहीं होती है, इसलिए उसे स्थायी सदन कहते हैं। और इसीलिए देखिए सब चीज़ एक दूसरे से कनेक्टेड है, ये कभी भंग नहीं होती इसीलिए इसको स्थायी सदन कहते हैं। ये कभी भंग नहीं होती, हमेशा बनी रहती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, उच्च सदन कहते हैं, ठीक है। उच्च सदन, हायर मतलब उच्च सदन कहते हैं, ठीक है। इसको शिक्षितों का सदन कहते हैं, क्योंकि राज्यसभा में जनरली देखा गया है कि एजुकेटेड लोग जाते हैं, बहुत बड़े-बड़े कवि लोग रहे हैं, जैसे कि रामधारी सिंह दिनकर राज्यसभा में रहे हैं, ठीक है, कांग्रेस से निर्वाचित थे वो, ठीक। तो वो जो थे वो इन लोग सब क्या करते हैं, जो रहे हैं वो बड़े-बड़े कवि हैं, बड़े-बड़े राइटर हैं, या कला से संबंधित क्षेत्र में उनको मनोनीत किया जाता है, तो वो सब जाते हैं। जैसे जावेद अख्तर जी थे और भी कई लोग थे जो राज्यसभा में, मतलब इसको इसीलिए शिक्षितों का सदन कहा जाता है। यहाँ बोलने वाले लोग बहुत अच्छे-अच्छे स्पीकर्स होते हैं, यहाँ जो राज्यसभा सदस्य होते हैं, तो ये शिक्षितों का सदन है। दूसरा द्वितीय सदन है। अब देखिए द्वितीय सदन क्यों कहा जाता है, क्योंकि लोकसभा को देखिए, लोकसभा को प्रथम सदन कहा जाता है। तो लोकसभा में क्या होता है कि लोकसभा के सदस्यों को जनता स्वयं निर्वाचित करती है वोट करके, डायरेक्ट वोटिंग करती है। लोकसभा सांसदों के लिए हम खुद जाके वोट करते हैं, इसलिए उसको प्रथम सदन कहा गया है। जनता का लोकप्रिय सदन भी लोकसभा है, क्यों? क्योंकि जनता खुद ही जाके उन सदस्यों को नॉमिने मतलब निर्वाचित करती है। लेकिन राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन प्रत्यक्ष रूप से ना होकर अप्रत्यक्ष रूप से होता है। विधायक जो रहते हैं वो अपने बीच, मतलब विधायक जो है वो वोटिंग करते हैं, इसलिए इसको क्या कहा गया है, द्वितीय सदन कहा गया है। अच्छे से याद रखिए, एक एक शब्द का मतलब आप लोगों को बता रहा हूं मैं कि क्यों कहा गया है, ठीक है। तो इसको क्योंकि अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, मतलब विधायक अपने बीच से निर्वाचित करते हैं, इसलिए क्या कहा गया, द्वितीय सदन कहा गया है। इसके अलावा इसको रेड कारपेट हाउस भी कहते हैं। आप इमेज दे सक, देख सकते हैं, उसमें रेड कारपेट हाउस दिखा रहा होगा, ठीक है, रेड कारपेट हाउस भी कहते हैं इसको। और ग्रीन कारपेट हाउस किसको कहते हैं, लोकसभा को ग्रीन कारपेट हाउस कहते हैं। मैं पूरा एक तरीके से मतलब इसका पूरा अलग अलग मैं बता दूंगा, मतलब लोकसभा और राज्यसभा में अंतर क्या होता है, ठीक, बाद में। और एक बार इसको समझिए। अब देखिए इसके सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है, इसका निर्वाचन कैसे होता है, वही राष्ट्रपति के निर्वाचन वाला अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति। अब ये क्या होता है अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति, मैंने पिछली वीडियो में बता दिया था, राष्ट्रपति का निर्वाचन बताया था। तो लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में इसके निर्वाचन के बारे में बताया गया इन लोग के सदस्य लोक प्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा। इसको भी याद रखिएगा। देखिए कौन से अनुच्छेद संविधान में, कौन से अनुच्छेद में बताया गया है या लोक प्रतिनिधि अधिनियम में बताया गया है, ये भी पूछ देता है कई बार, ठीक है। तो इसको लोक प्रतिनिधि अधिनियम में बताया गया है, ये भी याद रखिएगा इसको। अनुच्छेद अस्सी चार क्या कहता है, आर्टिकल 84, विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा इनका निर्वाचन होता है। देखिए विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों वाला, हम लोग किसको निर्वाचित करते हैं, डायरेक्ट वोट किसको देते हैं, विधानसभा के विधानसभा के सदस्यों को, विधायकों को वोट देते हैं। अब विधायक जो रहते हैं वो एकल संक्रमणी मत पद्धति द्वारा किसका चुनाव करते हैं, उन लोगों के बीच चुनाव होता है राज्यसभा सदस्यों का चुनाव। जैसे कि आपको किसी भी व्यक्ति को, ए नाम के व्यक्ति को क्या करना है, राज्यसभा का सदस्य बनना है, ठीक है, तो उसको वोट मांगने के लिए जनता के बीच नहीं जाना पड़ेगा, जनता तो वोट ही नहीं देती है, उसको किसके बीच जाना पड़ेगा, विधायकों के बीच जाना पड़ेगा, ठीक है, विधायकों के बीच जाना पड़ेगा कि भाई मुझे वोट करके मुझे यहाँ पर राज्यसभा के सदस्य होने के लिए नॉमिनेट मतलब निर्वाचित करिए करके विधायकों के बीच जाना पड़ेगा। तभी आप देखिएगा जो मुख्यमंत्री से जिनका अच्छा पहचान रहता है वो लोग जो है वो राज्यसभा में क्या बोलते हैं, सदस्य बन जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको जो जिसका मुख्यमंत्री से पहचान है वो मुख्यमंत्री सभी अपने विधायकों को बोल देगा कि इन्हीं को वोट देना है करके, अब वो सदस्य क्या होता है, जीत जाता है। तो जनरली क्या होता है, यहाँ पर राज्यसभा सदस्य में मुख्यमंत्री के जो करीबी लोग रहते हैं वो लोग जाते हैं, ठीक है, तो वही होता है राज्यसभा में। तो इसीलिए बोलते हैं विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा यहाँ का मतदान होता है। इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेशों के राज्यसभा सदस्यों, जो केंद्र शासित प्रदेश से राज्यसभा सदस्य आए रहते हैं, उनका मतदान कैसे होता है? पहले तो ये समझिए आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। आठ केंद्र शासित प्रदेशों में केवल दिल्ली और पुदुचेरी के केंद्र शासित प्रदेशों, दिल्ली और पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेशों के सदस्य ही राज्यसभा में वर्तमान में गए हुए हैं। क्यों? क्योंकि जो बाकी के छह केंद्र शासित प्रदेश हैं उसकी जनसंख्या कंपैरेटिवली कम है, ठीक है, बाकी यूनियन टेरिटरीज के कंपैरिजन में और बाकी स्टेट्स के कंपैरिजन में बहुत कम जनसंख्या है वहाँ, इसलिए वहाँ के राज्यसभा सदस्यों को राज्य मतलब वहाँ के सदस्यों को मतलब वहाँ के लोगों को राज्यसभा में नहीं भेजा गया है। दिल्ली के तीन, मैंने क्या बताया, यहाँ चार यूनियन टेरिटरी के सदस्य हैं कि नहीं राज्यसभा में वर्तमान में, तो दिल्ली से तीन है और पुदुचेरी से एक राज्यसभा सदस्य वहाँ हैं अभी, ठीक। तो केंद्र शासित प्रदेशों में के द्वारा संसद द्वारा निर्धारित कानून, संसद द्वारा जैसा निर्धारित किया गया है उस हिसाब से वो लोग का निर्वाचन किया जाता है, ठीक। अभी वर्तमान में दिल्ली से तीन और पुदुचेरी से एक राज्यसभा सदस्य राज्यसभा में है, ये भी याद रखिएगा, ठीक।
अब देखिए अर्हता, एलिजिबिलिटी क्या होती है राज्यसभा सांसद बनने के लिए? पहला, भारत का नागरिक हो, जन्म भारत में अनिवार्य नहीं है, भारत का नागरिक हो। दूसरा, तीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, मिनिमम तीस वर्ष का हो, ठीक। तीसरा, लाभ के पद पर ना हो, लाभ का पद मैंने बता दिया था, कोई भी राजनीतिक मतलब कोई भी सरकारी पद पे ना हो, ठीक। चौथा, विकृत चित्त ना हो, विकृत चित्त मस्तिष्क का ना हो, इसका मतलब होता है वो पागल ना हो, दिवालिया ना हो, पागल ना हो। विकृत चित्त मतलब होता है पागल, पागल ना हो। पांचवा मतलब उसका दिमाग सही रहना चाहिए। पांचवा, संसद विधि द्वारा जो समय समय पर निर्धारित करे, बीच बीच में क्या करेगी संसद जो है वो और इसके इसमें चेंजेस कर सकती, बदलाव कर सकती है इसकी एलिजिबिलिटी में, जो भी संसद बीच बीच में निर्धारित करेगा उसके हिसाब से वो इसको चेंज कर सकते हैं अपन अर्हता को, ठीक है। तो अभी फिलहाल ये अर्हता है। देखिए सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है राज्यसभा के, ये याद रखिएगा। देखिए सदस्यों का कार्यकाल, राज्यसभा एक स्थायी सदन है, इसके सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का रहता है, लेकिन राज्यसभा का कार्यकाल अगर आपको पूछेगा तो राज्यसभा स्थायी सदन है, राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता। तो ये शब्द में ध्यान रखिएगा, राज्यसभा का कितना कार्यकाल होता है, कोई कार्यकाल नहीं होता। राज्यसभा सदस्यों का कितना कार्यकाल होता है, कोई छह वर्ष का कार्यकाल होता है वो लोग का, ठीक। अनुच्छेद तिरासी एक में बताया गया कि राज्यसभा एक स्थायी सदन है और अनुच्छेद तिरासी एक के तहत ही सदस्यों का कार्यकाल बताया गया है। छह वर्ष का कार्यकाल होता है और एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष में सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इसमें एक तिहाई सदस्य जो हैं वो हर दो वर्ष में क्या हो जाते हैं, सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इसको यहां से समझिए, देखिए यहां से मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। मान लीजिए ये पूरा राज्यसभा है, ठीक, ये पूरा क्या है, राज्यसभा है। इसको आप बना लीजिएगा, ये वाला भी बना लीजिएगा और मैं जो बता रहा हूँ अभी वो भी बना दीजिएगा। ये राज्यसभा है, ठीक है, राज्यसभा है। इसको तीन भाग में बांट दीजिए। एक तिहाई सदस्य, ये एक तीन भाग में बांट दिए, एक तिहाई सदस्य हर दो वर्ष में क्या होते हैं, सेवानिवृत्त हो जाते हैं। मान लो जाए यहाँ 2020 में चुनाव हुआ, फिर कब चुनाव होगा, हर दो साल में चुनाव होता है। राज्यसभा का चुनाव कितने साल में होता है, दो साल में। फिर ये 2022 में चुनाव होगा, फिर ये कितना चुनाव होगा, इन इन लोगों का, इतने लोगों का चुनाव 2020 में, इतने लोगों का 2022 में, फिर ये लोग का 2024 में। अब यहाँ देखिए, फिर दो साल बाद चुनाव होगा, 2026 में जब चुनाव होगा तो 2026 में चुनाव होगा तो ये 2020 के लोग क्या करेंगे, 2020 में जिनका चुनाव हो जाएगा, छः साल हो गया, दो दो चार दो छः, छः साल हो गया, तो ये लोग क्या हो जाएंगे, सेवानिवृत्त हो जाएंगे, रिटायर्ड हो जाएंगे। इतना ज़बरदस्त व्यवस्था किया गया है कि राज्यसभा को कभी भी भंग न करना पड़े। क्यों राज्यसभा को कभी भंग करना, भंग न होना पड़े? क्योंकि देखिए, अगर कहीं लोकसभा हर पाँच साल में भंग हो जाती है, लोकसभा का चुनाव हर पाँच साल में हो जाता है, लोकसभा का चुनाव जब भंग होती है उसके बाद छः महीने के कार्यकाल के अंतर्गत उनका चुनाव करवाना रहता है। अगर लोकसभा भंग है किसी समय और राज्यसभा भी सदन में नहीं है, मतलब राज्यसभा भी अस्तित्व में अगर नहीं रहती उसी समय, राज्यसभा को भी भंग कर देते और चाइना ने हमला कर दिया, तो उस समय संसद में निर्णय कौन लेगा, क्या करना है करके, पूरा सदन ही मतलब भंग रहेगा। तो इसलिए क्या किया गया है, एक हाउस को क्या किया गया, राज्यसभा को स्थायी सदन बनाया गया है, उसको कभी भंग नहीं किया जा सकता, ठीक है, ये चीज को समझिए। तो 2026 में जब चुनाव होगा, 2022 के लोग रिटायर हो जाएंगे, 2026 के लोग आ जाएंगे। उसके बाद 2028 में चुनाव होगा तो ये 2022 वाले लोग रिटायर हो जाएंगे। उसके बाद 2030 में चुनाव होगा तो ये 2024 के लोग रिटायर हो जाएंगे। तो जितने सदस्य रिटायर होंगे उतने सदस्य फिर से आ जाएंगे। तो एक तिहाई सदस्यों का चुनाव प्रत्येक दो वर्ष में किया जाता है।
ये याद रखिएगा। ये अगर समझ गए ये कंसेप्ट आप, तो आप कभी भूलेंगे ही नहीं इसको। ये बार बार बहुत बार पूछा है एग्जाम में। सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का रहता है, तो एक सदस्य जो यहां निर्वाचित होगा वो कितना साल के, दो, दो चार, दो छह, छह साल का कार्यकाल होकर 2026 में रिटायर होगा। और जब ये रिटायर होगा तो यहां पर फिर से तीन, एक, एक तिहाई सदस्य फिर से आ जाएंगे। ये वाला जो रिटायर होगा तो फिर से एक तिहाई सदस्य आ जाएंगे, और ये वाला जो रिटायर होगा तो फिर से एक तिहाई सदस्य आ जाएंगे। तो इस प्रकार से राज्यसभा में सदस्य, राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होता, स्थायी सदन होती है। लेकिन राज्यों का सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है, राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता है। क्लियर? अब देखिए राज्यसभा की शक्ति और कार्य क्या-क्या होते हैं। एक तो यह देखिए शक्ति क्या होती है और क्या नहीं होती है, ठीक है, किसमें राज्यसभा का पावर रहता है और किन चीज़ों में राज्यसभा का पावर नहीं होता है, ये हम दोनों चीज़ें देखेंगे, ठीक है। तो राज्यसभा की शक्ति क्या-क्या होती है। पहला, धन विधेयकों को चौदह दिन के भीतर पारित करना अनिवार्य होता है। जो वित्त से, जो फाइनेंस से संबंधित विधेयक होते हैं, देखिए धन विधेयक के अंतर्गत क्या-क्या आएगा ना, मैं धन विधेयक वाला अलग से बताऊंगा, पूरा एक धन विधेयक वाला एक चैप्टर है पूरा, ठीक है, तो उसको डिटेल में पढ़ना है, बहुत क्वेश्चन आता है उससे। तो मैं बाद में जब धन विधेयक पढ़ाऊंगा तब मैं इसको डिटेल में बताऊंगा। अभी ये समझ फाइनेंस से संबंधित, पैसे से संबंधित विधेयक ये समझ लीजिए। धन विधेयक को लोकसभा में केवल पारित करवाना अनिवार्य रहता है, राज्यसभा में पारित करवाना अनिवार्य नहीं रहता। चौदह दिन के भीतर राज्यसभा को पारित करना जरूरी रहता है लोकसभा, किसको, धन विधेयक को, ठीक है। चौदह दिन के भीतर राज्यसभा से पारित करना जरूरी रहता है। चौदह दिन के भीतर अगर राज्यसभा पारित नहीं किया तो भी उसको पारित माना जाता है राज्यसभा से। तो राज्यसभा के मामले, मतलब धन विधेयकों के मामले में शक्ति क्या है राज्यसभा की, सीमित है, उसके पास कोई पावर नहीं है। चौदह दिन तक बस डिस्कशन कर सकते हैं, उसके बाद पारित करना पड़ेगा, नहीं पारित किए तो भी वो पारित माना जाएगा। तो इनके पावर धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा को कोई शक्ति नहीं है, सीमित है उनकी शक्ति। दूसरा, गैर वित्तीय विधेयकों पर समान शक्ति है। देखिए जो वित्त से संबंधित धन विधेयक के संबंधित, धन विधेयक को छोड़कर जो अन्य मामलों के विधेयक हैं उसको लोकसभा में भी पारित करवाना पड़ता है और राज्यसभा का भी पावर सेम है, दोनों से पारित करवाना पड़ता है। अगर एक भी सदन से पारित नहीं हुआ तो फिर वो माना नहीं जाएगा, ठीक है, वो, वो कानून नहीं बनेगा, ठीक। अब आर्टिकल दो सौ उनचास में क्या बोला गया, आर्टिकल 249 में अनुपस्थित तथा मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से राज्य सूची के विषय में को राष्ट्रीय महत्व का घोषित कर सकती है। जैसे कि देखिए, जैसे कि राज्य सूची के विषय पे कानून कौन बना सकता है, केवल राज्यसभा बना सकती है। लेकिन एक आर्टिकल 249 में यह बोला गया है कि अगर राज्य चाहे तो अपने उपस्थित तथा मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से एक प्रस्ताव पारित करेगी और केंद्र सूची को कहेगी, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट को ये बोलेगी कि ये राज्य सूची का जो ये विषय है, अमुक विषय है, जैसे कि मान लो जाए स्वास्थ्य है, तो राज्य सूची के इस विषय पे ये राष्ट्रीय महत्व का घोषित हो गया है, तो इसमें क्या कीजिए, आपको कानून बनाने की हम लोग अथॉरिटी देते हैं, हम लोग क्या करते हैं, आपको कानून बनाने का अधिकार देते हैं करके। तो ये आर्टिकल 249 यही कहता है कि राज्यसभा जब भी चाहे अपने उपस्थित तथा मतदान करने वालों के दो तिहाई बहुमत से, दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से एक प्रस्ताव पारित करेगी और लोकसभा को यह अधिकार देगी कि आप हमारे विषय में संबंध में कानून बनाइए। जैसे कि कोरोना आया है अभी, अब जब राज्य चाहती तो दो तिहाई सदस्यों से पारित करवा के बोल सकती थी केंद्र सरकार को कि स्वास्थ्य से संबंधित आप कोई भी कानून बनाइए हमारे लिए, जबकि स्वास्थ्य किसका मैटर है, स्वास्थ्य के संबंधित स्टेट राज्य सूची का विषय है, स्वास्थ्य के संबंधित कानून केवल राज्य बना सकते हैं, राज्य सूची बना, राज्य के लोग बना सकते हैं। तो ये ध्यान रखिए, इस पे कानून बनाने के लिए राज्य मतलब कोई भी विषय को, कोई भी विषय को राज्य से संबंधित कोई भी विषय को राष्ट्रीय महत्व का घोषित कर सकती है। ये बोल सकती है कि मतलब ये देश के लिए जरूरी है, तो आप इस पे कानून बनाइए करके दो तिहाई बहुमत से पारित करके। यही आर्टिकल 249 में बताया गया है। आर्टिकल 312, 312 में ये बताया गया कि नई अखिल भारतीय सेवाएं स्थापित करने, ठीक है, अखिल भारतीय सेवाएं आईएएस, आईपीएस, इस तरीके की अखिल भारतीय सेवाएं हैं, ठीक है। तो अखिल भारतीय सेवाएं स्थापित करने के लिए वही अनु, अनुपस्थित उपस्थित तथा, ये अनुपस्थित नहीं है ना, उपस्थित है, उपस्थित तथा मतदान करने वालों के, उपस्थित, उपस्थित तथा मतदान करने वालों, उपस्थित तथा मतदान करने वालों के दो तिहाई बहुमत से पारित करवाकर नई अखिल भारतीय सेवाएं स्थापित करने के लिए कहा जा सकता है, ठीक। ये भी बोल सकती है स्टेट, बोल सकती है राज्य को, ठीक है, मतलब खुद कर सकती है। नई अखिल भारतीय सेवाएं स्वयं स्थापित कर सकती है उपस्थित तथा मतदान करने वालों के दो तिहाई बहुमत से पारित करवा करके। शक्तियां क्या क्या शक्तियां राज्यसभा के पास नहीं है। पहला, बजट पर सिर्फ चर्चा कर सकती है राज्यसभा, अनुदान की मांग पर मतदान नहीं कर सकती। अनुदान की मांग क्या होता है, बजट जब पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा, अभी याद रखिए बजट के पीछे चर्चा कर सकती है, उसको पारित करवाना लोकसभा में जरूरी रहता है। अनुदान की मांग को पारित करवाना मतलब लोकसभा में जरूरी रहता है सिर्फ। तो इसके मामले में क्या है, लोग राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं है। आपातकाल की स्थिति में देखिए, राष्ट्रीय आपातकाल को जब समाप्त करते हैं अपन, देखिए तो जब राष्ट्रीय आपातकाल को अनुमोदित जो करवाना है वो दोनों सदन से 30 दिन के भीतर अनुमोदित हो जाना चाहिए, ये तो जरूरी है। इसमें राज्यसभा की जो शक्ति है वो बराबर है लोकसभा के, लेकिन राज्यसभा को जब, ए, राष्ट्रीय आपातकाल को जब समाप्त करना रहता है तो उसके लिए शक्ति केवल लोकसभा को दी गई है, राज्यसभा में उसको पारित करवाना अनिवार्य नहीं है। तो समाप्ति का संकल्प केवल लोकसभा में पारित करवाना अनिवार्य होता है, इसलिए समाप्ति के संबंध में राज्यसभा के पास कोई शक्ति नहीं है, ठीक है। अब देखिए, अविश्वास प्रस्ताव पारित कर मंत्रिपरिषद को हटा नहीं सकती। मंत्री, मंत्रियों, मंत्री कहाँ बैठते हैं, तो लोकसभा में बैठते हैं, तो लोकसभा में बैठते हैं, इसीलिए क्या होता है कि अविश्वास प्रस्ताव जब मंत्री जो, देखिए मंत्री जो है वो राज्यसभा से भी चुने जा सकते हैं, लोकसभा से भी चुने जा सकते हैं, दोनों सदन के लोगों को मंत्री बनाया जा सकता है। लेकिन जब वो आदमी जो, जब वो सांसद मंत्री बन जाएगा तो वो लोकसभा में जाके बैठेगा, ठीक है, और जब वोट देना रहेगा तो कहाँ आएगा, अपने सदन में आएगा, जिस सदन का वो सदस्य रहेगा। लोकसभा में अगर वोट, लोकसभा का सदस्य है तो लोकसभा में वोट देगा, राज्यसभा का सदस्य है तो राज्यसभा में जाके वोट देगा, लेकिन वो बैठेगा सदन की कार्यवाही में लोकसभा में जाके, ठीक। तो ये क्या बोला है कि अविश्वास प्रस्ताव पारित करके मंत्री, भाई जब मंत्री लोग लोकसभा में बैठते हैं तो उसके लिए अविश्वास प्रस्ताव भी लोकसभा में आएगा, राज्यसभा में तो अविश्वास प्रस्ताव उसके लिए लाया ही नहीं जा सकता। तो वही बोला है मंत्री परिषद को हटा नहीं सकती अविश्वास प्रस्ताव लाके, वो लोकसभा में आएगा सिर्फ, ठीक है, यही बोला गया है। तो अभी आज हम लोगों ने पार्लियामेंट और राज्यसभा की संरचना वाला हिस्सा पढ़ा, इसके आगे वाले हिस्से में अपन देखेंगे और राज्यसभा से संबंधित कुछ चीज़ें अगर छूटी होगी तो, और लोकसभा स्टार्ट करेंगे, उसके बाद फिर मैं दोनों का कंपैरिजन भी आपको बता दूंगा। तो I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। देखिए स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।